नमस्कार, वेलकम, बहुत स्वागत है आपका। आज का अंक महत्वपूर्ण है। आज हम आपके सामने लेकर आए हैं पूर्व दिशा। जी हाँ, पूर्व मुखी घर, वो अभी बिल्कुल वास्तु के अनुरूप, शत प्रतिशत वास्तु के अनुरूप ये किस प्रकार से बनाया गया है। सबसे पहले क्या किया गया है कि इसमें हमने 16 जोन में बांटा। हम प्रत्येक जोन की बात करेंगे और एक एक करके सारी चीज़ों को स्पष्ट करेंगे किस प्रकार से जोन में बांट कर प्रत्येक चीज़, रसोई हो, शौचालय हो, कहाँ किन चीज़ों को एडजस्ट करनी चाहिए, किस प्रकार से की गई है। तो ये देखिए प्लान, ये ग्रीन से इनका टोटल एरिया है, ये ग्रीन से इनका टोटल एरिया है और ये यहाँ तक इनका टोटल एरिया है ग्रीन के बाद। और उसके बाद ये जो ब्लू आप देख रहे हैं ये कंस्ट्रक्टेड एरिया है। इसमें दिशाएं देख लें, दिशाएं इनका पूर्व यहाँ पड़ रहा है, दिशाएं में थोड़ी सी मूवमेंट है, घबराने की आवश्यकता नहीं है दिशाओं में मूवमेंट हो तो। आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको कंस्ट्रक्टेड एरिया का कॉर्नर से कॉर्नर मिला के एक केंद्र निकाल लेना है, ये केंद्र है और केंद्र को इस प्रकार से 16 दिशाओं में बांट देना है। अब देखिए इसका उत्तर यहाँ आ रहा है नॉर्थ, ये नॉर्थ दिशा बांट रखा है हमने। नॉर्थ के बाद ये नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट है, ये नॉर्थ ईस्ट है जिसे हम ईशान कहते हैं, नॉर्थ ईस्ट है। ये क्या है, ईस्ट नॉर्थ ईस्ट है, उसके बाद ये ईस्ट है, उसके बाद ये ईस्ट साउथ ईस्ट है, तब ये साउथ ईस्ट जिसे अग्नि का कोण कहते हैं। मैं सारी दिशाओं को बता देता हूँ। ये आपकी दक्षिण दिशा है, उसके बाद ये साउथ साउथ वेस्ट है, ये साउथ वेस्ट है, उसके बाद ये है यहाँ पर वेस्ट साउथ वेस्ट और ये है आपका वेस्ट। सभी दिशाओं को आपने देख लिया। अब आइए कि मुख्य द्वार कहाँ बनना चाहिए। सर्वप्रथम मुख्य द्वार पर ध्यान, मुख्य द्वार के लिए पूर्व दिशा शुभ मानी जाती है, लेकिन इनके स्थिति में क्या हो रहा था कि पूर्व दिशा यहाँ बिल्कुल कॉर्नर पे कट रहा है। ऐसे स्थिति में इनके घर के अंदर का मुख्य द्वार तो सही कर दिया गया, लेकिन बाहर वाला जो मुख्य द्वार आ रहा है ये पांचवें पद में आ रहा है, वो भी सही माना जाएगा। हाँ, थोड़ा सा व्यक्ति को, पांचवें पद वाले व्यक्ति को जिनका मुख्य द्वार रहता है, थोड़ी सी क्रोध आने की संभावना अधिक रहती है, लेकिन फिर भी ये शुभ है। आपके पास जगह नहीं हो तो पांचवें पद में बनाएं। तो यहाँ देखिए पांचवें पद में मुख्य द्वार दिया गया, अंदर का मुख्य द्वार प्रयास किया गया है कि चौथे और पांचवें दोनों में आ जाए, दोनों में आ गया है। तो ये इनका फ्रंट है, आप जैसे अंदर प्रवेश करते हैं तो ये इनका फ्रंट में आ जाता है। तो ये पूर्व दिशा है, यहाँ उत्तर में और पूर्व में और उत्तर में जगह छोड़ दिया गया है। जब भी घर बनावे तो पूर्व और उत्तर में आप जगह अवश्य छोड़ें। अब आइए हम एक एक करके बात करते हैं। सबसे पहले आते हैं रसोई घर पर। ये देखिए इनका किचन है। ये क्या है, किचन में यहाँ के लिख दिया हूँ, ये किचन है, इतना बड़ा सा किचन है। किचन में हमने स्टोर रखा है और वॉशिंग एरिया भी रखा है। अब स्टोर और वॉशिंग एरिया, अब है कि साउथ ए वेस्ट इनका कहाँ पड़, साउथ ईस्ट कहाँ पड़ रहा था, ये देखिए साउथ ईस्ट का जो जोन है यहाँ से यहाँ तक पड़ रहा था। जोन की हम बात करते हैं, जब आप इसे 16 दिशाओं में बांट देते हैं तो ये एक जोन क्रिएट हो जाता है और जोन के अनुसार जब चीज़ों को आप एडजस्ट करते हैं तो वहाँ गलतियाँ होने की जो है, गलतियाँ होने की संभावना वो नगण्य हो जाती है।
ये साउथ ईस्ट है, साउथ ईस्ट में रसोई बनाना था, साउथ ईस्ट में स्लैब आना चाहिए। तो देखिए स्लैब रसोई का निर्माण कर दिया गया, बिल्कुल साउथ ईस्ट में ये पड़ रहा है इस जोन में। यहाँ से यहाँ तक के बीच में यदि आपका स्लैब पड़ जाता है रसोई में, तो ये आपका रसोई बिल्कुल सही जगह पे आ गई अग्नि वाले क्षेत्र में। यदि हम कॉर्नर में कर देते तो शायद गलत हो जाता, क्योंकि दिशाओं में मूवमेंट है, इसलिए यहाँ पे हमने स्टोर दे दिया है और वॉशिंग एरिया दे दिया है। तो देखिए रसोई हमने साउथ ईस्ट जोन में सेट कर दिया। अब आती है कि रसोई के बाद सीढ़ी घर इसमें कहाँ सेट किया है। सीढ़ी घर हमने बगल में सेट किया है। सीढ़ी घर इनका पड़ रहा है साउथ। सीढ़ी का निर्माण आप दक्षिण और पश्चिम वाले क्षेत्र में कर सकते हैं। तो सीढ़ी भी वास्तु के अनुरूप देखिए साउथ में सेट कर दिया गया है, दक्षिण दिशा में। अब आइए बात आ जाता है बेडरूम का। तो देखिए बेडरूम कहाँ दिया गया, साउथ वेस्ट। ये साउथ वेस्ट का जगह है, दक्षिण पश्चिम नैऋत्य कोण बेडरूम के लिए सबसे अच्छा जगह माना जाता है। तो बेडरूम यहाँ इस प्रकार से है कि ये दक्षिण पश्चिम वाले क्षेत्र में इनका देखिए बेडरूम पड़ रहा है। ये बेडरूम, ये यहाँ इतना बड़ा सा बेडरूम आपको दिख रहा है, ये बेडरूम पड़ रहा है। दूसरा बेडरूम इसके ठीक बाद में पश्चिम कहाँ पड़ रहा है, तो साउथ वेस्ट, साउथ वेस्ट में, साउथ वेस्ट साउथ वेस्ट में एक, और दूसरा कहाँ पड़ रहा है, वेस्ट में। मैंने दोनों बेडरूम जो इनका पड़ रहा है दोनों बिल्कुल सही जगह पड़ रहा है। एक तो पश्चिम और पश्चिम दक्षिण दोनों मिला हुआ, देखिए आसपास में दोनों बेडरूम है। तो ये वास्तु के अनुरूप सेट किया गया। उसके बाद आइए शौचालय सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है कि टॉयलेट किस प्रकार से सेट किया जाए। देखिए टॉयलेट के लिए जो बताया गया है कि वेस्ट के बाद वेस्ट नॉर्थ वेस्ट, ये आपका जगह है वेस्ट नॉर्थ वेस्ट, मैं लिख देता हूँ वेस्ट नॉर्थ वेस्ट, ये है। ये जो है सबसे अच्छा माना जाता है वेस्ट, वेस्ट नॉर्थ वेस्ट के लिए। सबसे अच्छा जगह क्या है, पश्चिम उत्तर पश्चिम, बिल्कुल उत्तर पश्चिम का कॉर्नर ये है जिसे हम वायु कोण कहते हैं। लेकिन जो सबसे अच्छा जगह आता है ये जोन आ रहा है यहाँ से निकलकर यहाँ तक वेस्ट नॉर्थ वेस्ट। तो यहाँ देखिए एक शौचालय बाथरूम इनका अटैच्ड वाला यहाँ रख लिया गया है, दूसरे को नॉर्थ वेस्ट वाले जोन में हमने टॉयलेट रख लिया है। तो अब यहाँ तो ये तो बिल्कुल सही जगह पर है, हाँ थोड़ी सी त्रुटियां इसमें आई है, लेकिन ये भी सही है चूंकि नॉर्थ वेस्ट में पड़ रहा है, यहाँ पर भी शौचालय बनाया जा सकता है। तो यहाँ पर भी शौचालय बनाया गया, चूंकि एक से अधिक की आवश्यकता थी इनको, तो यहाँ उसके अनुसार एडजस्ट कर दिया गया है। देखिए शौचालय यहाँ एडजस्ट कर दिया गया। अब इनको था कि उत्तर दिशा में भी एक हमको मुख्य द्वार रखना है, तो उत्तर दिशा में आपको मुख्य द्वार रखना है तो आपको एक तो चीज़ ध्यान देनी कि यहाँ नॉर्थ जीरो डिग्री आ रहा है, आपको तीसरे चौथे पांचवें पद में रखना है, तो यहाँ चौथे पद में दे दिया गया, चौथा पद यहाँ पर आ रहा था, बिल्कुल यहाँ आपके नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट के बाद जो पद आता है, नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट के बाद जो पद आता है, जो नॉर्थ में पड़ता है, वो चौथा पद यहाँ पर देखिए दे दिया गया है, बिल्कुल इस गली में रास्ता निकलने के लिए।
पूजा घर, पूजा घर नॉर्थ ईस्ट में पड़ना चाहिए। ये नॉर्थ ईस्ट का जोन है, कोई भी एक कॉर्नर नहीं होता है। जब भी वर्क करता है तो एक जोन होता है, इसलिए मैंने इसे जोन में बांट दिया, ये सोलह दिशा में बांट दिया है। अब यहाँ से यहाँ तक का क्षेत्र नॉर्थ ईस्ट का है, तो पूजा घर इस प्रकार से बनाया गया है कि नॉर्थ ईस्ट जोन में ये थोड़ा पड़ रहा है, थोड़ा पूर्व दिशा की ओर आ रहा है, कोई समस्या नहीं, पूजा पूर्व में भी शिफ्ट होता है। तो यहाँ देखिए पूजा घर शिफ्ट कर दिया गया। अब है कि इनके यहाँ एक ड्राइंग रूम चाहिए था, ड्राइंग रूम के लिए पूर्व दिशा में फ्रंट में चाहिए था, तो देखिए बिल्कुल ईस्ट में पड़ रहा है इनका ड्राइंग रूम। इनका ड्राइंग रूम देखिए बिल्कुल पूर्व दिशा में पड़ रहा है। तो वास्तु के अनुरूप जब भी बनाते हैं तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले उसे सोलह दिशाओं में बांट लें और उसके बाद उस मेजरमेंट के अनुसार जो है आप निर्माण करें, वो बिल्कुल सही और सटीक होगा। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।